गुड मॉर्निंग बच्चों, तो कैसे हैं, क्या हाल चाल, सब ठीक है ना? तो स्वागत है हमारे YouTube channel AIMS Institute of Learning Patna में, है ना। आज हम फिर आप लोगों के लिए एक न्यू क्वेश्चन के साथ आए हुए हैं, जो क्वेश्चन पूछा हुआ है BPSC का, जो अभी आप देख रहे हैं लगातार वीडियो मेरा आ रहा है। किससे? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन BPSC का डेली कम से कम एक वीडियो तो आपको दिख ही जा रहा होगा। जो भी हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब किए हुए हैं उसको तो अच्छे से पता है, और जो नहीं किए हुए जो, जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनके लिए ये रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हायर एजुकेशन में इंटरेस्ट लेते हैं और खास करके मैथमेटिक्स में इंटरेस्ट लेते हैं तो फिर आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छा अच्छा वीडियो मिलेगा, शानदार वीडियो मिलेगा। मतलब ऐसा मिलेगा कि लगेगा कि हाँ ये वीडियो है, क्या बात है, ला, लाजवाब है, एकदम शानदार है, है ना। तो अभी जो आज जो क्वेश्चन हम करने वाले हैं वो BPSC में ही पूछा हुआ, कब का है, सिक्सटी थर्ड BPSC का है। पोर्शन है मेरा ऑर्डिनरी Differential equation का, और क्वेश्चन है मेरा कांस्टेंट कोफिशिएंट में, स्पेशल है linear differential equation with constant coefficient of higher order. अगर आप हायर एजुकेशन में पढ़े या बीएससी में पढ़े हुए या मास्टर्स पोर्शन कर रहे हैं या आगे करने का सोच रहे हैं कि mathematics as a optional paper या IIT-JAM का प्रिपरेशन करते हैं, कुछ भी करते हो हायर में मैथमेटिक्स में, तो आपको मेरा यूट्यूब चैनल बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है, है ना। तो अगर वीडियो अच्छा लगेगा यहाँ पे जो भी हम इस सॉल्यूशन को करने वाले हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और देखें इसी तरह का वीडियो जो भी है मेरा नोटिफिकेशन में आते रहेगा आपको, है ना कि नहीं। चलिए शुरू करते हैं। कहता है कि solve the differential equation. Differential equation क्या दिया हुआ है, d cube minus six d square plus eleven d minus six equal to cos hyperbolic x. Clear है? इसको सॉल्व करेंगे तो दिख रहा है कि कांस्टेंट कोफिशिएंट का क्वेश्चन है, तो इसमें complementary function plus particular integral दोनों आएगा, है ना। कंप्लीमेंट्री फंक्शन कब निकालेंगे, जब होमोजीनियस कर देंगे, यानी कि right side cos hyperbolic x equal to zero करके निकालेंगे, जहां से एक्सिलरी इक्वेशन हम लोग ऑलरेडी जैसे निकालते हैं। और पार्टिकुलर इंटीग्रल क्या करेंगे, यहीं पे कॉस हाइपरबोलिक एक्स करके f d function of d जो भी मेरा यहाँ पॉलिनोमियल है उनके हेल्प से पार्टिकुलर इंटीग्रल निकालेंगे। दोनों को जब कंबाइन करेंगे एक साथ तो मेरा क्या देगा, कंप्लीट जनरल इंटीग्रल। ओके, शुरू करते हैं। जब भी कोई क्वेश्चन दिया हुआ होता है ना, चाहे ODE का हो, PDE का हो या कैलकुलस पोर्शन का हो, मेनली अगर हम बात करें, फोकस करें, तो आप उस क्वेश्चन को एक बार गिवन करके अगर सामने में लिख देते हैं तो अच्छा लगता है देखने में कि नहीं। क्वेश्चन शुरुआत करने से पहले जो क्वेश्चन का टाइटल है या मेन मेन पॉइंट आप उसको कंसीडर कर रहे हैं, उनके हिसाब से धीरे धीरे क्वेश्चन को अपने अनुसार क्या कर रहे हैं, उसको अपने शब्दों में सॉल्व करने का प्रयास कर रहे हैं। चलिए ठीक है, जो क्वेश्चन दिया हुआ उसको लिखते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, कहता है कि जो भी है मेरा वो given d cube minus six d square plus eleven d minus six और y इक्वल टू दिया हुआ है कि cos हाइपरबोलिक x। तो cos हाइपरबोलिक x का तो हम लोग पार्टिकुलर इंटीग्रल निकालना नहीं जानते हैं, या कैसे होगा, तो हम लोग इसको क्या करने वाले हैं, क्योंकि हम लोग को पता है definition of cos hyperbolic x क्या होता है बच्चों, e to the power x plus e to the power minus x by two. कहां से आ रहा है, ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन अगर आप पढ़े हुए तो आप ऑलरेडी इसको समझ सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं। ये क्या हाइपरबोलिक फंक्शन है, इसका ये क्या डिफिनेशन है, ये डिफाइंड ही इस तरह से होता है, डिफाइंड ही इस तरह से होता है। क्या होता है, e to the power x plus e to the power minus x by two. Okay, अब तो हम कर सकते हैं क्योंकि पार्टिकुलर इंटीग्रल में हमको क्या है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन का तो अच्छे से पता है और हम लोग पढ़े भी है आसानी से, है ना। तो फॉर किसके लिए, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन। कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन के लिए मेरा क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ से एक्सिलरी इक्वेशन, तो देखते हैं एक्सिलरी इक्वेशन इज कितना होगा। तो कहता है कि एक्सिलरी इक्वेशन निकालने से पहले इसको हम फंक्शन ऑफ डी के फॉर्म में तो लिख दे तो ज्यादा अच्छा रहेगा अगर हम एक्सिलरी इक्वेशन निकालेंगे तो, है कि नहीं। काम करते हैं इसको थोड़ा सा नीचे रखते हैं आराम से, बाद में जब इस पे जाएंगे उस पे देख लेंगे। अभी क्या करते हैं यहाँ से कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन के लिए, फॉर कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन के लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, F D Y equal to capital X, ठीक है। जहां पे एफ डी फंक्शन क्या है तो कहता है कि d cube minus six d square plus eleven d minus six हो जाएगा। एंड कैपिटल एक्स क्या है तो कहता है कि कैपिटल एक्स मेरा क्या वही है cos hyperbolic x, hyperbolic function में दिया हुआ। अब देखते हैं कि एक्सिलरी इक्वेशन मेरा क्या आ जाता है। यहां से एक्सिलरी इक्वेशन कितना आ जाएगा, तो कहता है कि एक्सिलरी इक्वेशन जो होता है ना वो जहां पे d है वहां m करके क्या करेंगे, एक पोलिनोमियल बना लेंगे, किसका, फंक्शन ऑफ m का। तो यहां से फंक्शन ऑफ का पोलिनोमियल बनाता कितना हुआ, m cube minus six m square plus eleven m minus six equal to zero. अब बच्चों मेरा टारगेट क्या है, तो मेरा टारगेट है जो ये पोलिनोमियल है m में, इसका रूट्स फाइंड करना। अगर एक बार आप रूट्स फाइंड कर लिए तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन खत्म, खलास हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे आप गौर करेंगे तो देखेंगे कि m बराबर वन भी सेटिस्फाई कर रहा है, m बराबर टू भी इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है और m बराबर थ्री भी सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको लिख सकते हैं m minus one, m minus two और m minus three equal to zero. Main focus complementary function का यही होता है कि आप रूट्स फाइंड कर पा रहे हैं कि नहीं पा रहे। रूट्स फाइंड हो गया कंप्लीमेंट्री फंक्शन का, कंप्लीमेंट्री फंक्शन खत्म हो गया, है ना। फिर पार्टिकुलर के लिए अलग अलग देखेंगे कि मेरा कैपिटल एक्स क्या क्या है, उसके अकॉर्डिंग देखते हैं। यहाँ पे तो कितना रूट्स निकल गया मेरा एम का, तो कहता है कि एम बराबर वन टू और थ्री। एक बार वन टू थ्री निकाल लिए तो सो कंप्लीमेंट्री फंक्शन कितना हो गया, तो कंप्लीमेंट्री फंक्शन कहता है c one e to the power x plus c two e to the power two x plus c three e to the power three x. जहां c one c two c three क्या है बच्चों मेरा, वो तीनों का तीनों आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है। कितना सारा आर्बिट्रेरी कांस्टेंट होगा कंप्लीमेंट्री फंक्शन में, जितने ऑर्डर का मुझे ये Differential equation दिया हुआ रहता है उतना ही सारा आर्बिट्रेरी कांस्टेंट होता है। ओके, अब क्या है, अब बस ये तो हो गया, अब चाहिए पार्टिकुलर इंटीग्रल। तो पार्टिकुलर अगले पेज पे ही चलते हैं तो ज्यादा बेहतर होगा, है ना। फॉर पार्टिकुलर इंटीग्रल के लिए <clears throat> क्या, फॉर पार्टिकुलर इंटीग्रल बोलो या पार्टिकुलर सॉल्यूशन, तो yp क्या होगा, कहता है कि वन बाई एफ डी, जो भी फंक्शन ऑफ डी है और कैपिटल एक्स है ना, तो one by f d function of d को लिख सकते हैं ना, डी माइनस वन, जो भी डी माइनस टू क्या कर दिए, फैक्टर में हम उसको तोड़ दिए, आसानी होगा। और कैपिटल एक्स मेरा कितना है, तो कहता है कि ये कॉस हाइपरबोलिक एक्स है, और मुझे पता है कॉस हाइपरबोलिक एक्स का डायरेक्ट तो नहीं कर सकते, लेकिन एक्सपोनेंशियल में तोड़ सकते हैं, और वहां से फिर हम क्या करेंगे, अपना रिजल्ट निकालेंगे।
D minus one, d minus two, d minus three, cos hyperbolic का कितना हो गया e to the power x plus e to the power minus x by two. अब क्या करेंगे, टू कांस्टेंट है उसको बाहर करेंगे, दोनों फंक्शन को अलग अलग एफ डी के साथ ऑपरेट करेंगे, क्योंकि ये जो function of one by f d है डिफरेंशियल सॉरी इंटीग्रल ऑपरेटर है, एफ डी डिफरेंशियल है, तो वन बाई एफ डी करेंगे तो क्या होगा बच्चों, वो इंटीग्रल ऑपरेटर होगा। क्या होगा, इंटीग्रल ऑपरेटर। बस यहाँ से कर देते हैं, काम करते हैं ना, इस टू को बाहर कर देते हैं, इधर लिखते हैं वन बाई टू, ऐसा करते हैं d माइनस वन और यहाँ हो गया d माइनस टू और d माइनस थ्री और यहाँ हो गया e to the power x, फिर प्लस वन बाई कितना हो गया d minus one, d minus two और d माइनस थ्री और यहाँ e to the power minus x, दोनों का दोनों इस तरह हो गया। एक रूल हमको पता है क्या बच्चों, जो पढ़े हुए उनको ऑलरेडी पता है कि अगर अगर वन बाई एफ डी और e to the power a x होता है तो इसको लिख सकते हैं one by f a e to the power a x, one by f a e to the power x. लेकिन कंडीशन होता है कि एफ ए मेरा जीरो नहीं होना चाहिए, एफ ए क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। अगर हम यहाँ पे देखेंगे ए का वैल्यू कितना है तो वन है, डी के जगह जैसे यहाँ वन रखेंगे वन माइनस वन क्या हो जाएगा, ये पोर्शन जीरो हो जाएगा, ये वाला फैक्टर जीरो हो जाता है, तो फिर यहाँ वैलिड नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे one minus two minus one होता है और one minus three minus two होता है, जो जीरो नहीं है। तो जहाँ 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 जिस जिस फैक्टर में जीरो नहीं है वहाँ पे पुट कर देंगे, और जहाँ जीरो है उनको क्या करेंगे, लीनियर के फॉर्म में या linear differential equation of first order से आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो इसमें क्या करेंगे, डायरेक्टली पुट कर देंगे कितना, वन बाई टू वन, जहां जहां प्रॉब्लम है उसको वैसे लिख देंगे, यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ कितना वन है कॉफिशिएंट तो वन माइनस टू और यहाँ पे वन माइनस कितना हो जाएगा बच्चों, थ्री हो जाएगा, ठीक है। और ई टू दी पावर यहाँ एक्स रह गया, सेम बात इधर भी करने वाले हैं, यहाँ कॉफिशिएंट कितना माइनस वन है, माइनस वन किसी भी फैक्टर में रखेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी ऐसा फैक्टर नहीं है कि पूरा का फंक्शन को, पूरे फंक्शन को क्या करे जीरो कर दे। तो आसानी से minus one minus one minus one minus two और माइनस वन माइनस थ्री इसको हम रख सकते हैं, है ना। अब कितना दे देगा तो वन बाई टू, यहाँ गौर करो माइनस वन और यहाँ कितना हो गया माइनस वन और माइनस टू कितना हो गया इक्वल टू टू, तो ये हो गया <clears throat> one by two d minus one और e to the power x और प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा बच्चों minus two minus two minus three and minus four e to the power minus x. अगले पेज में देख लेंगे तो कितना हो जाएगा डी माइनस वन है ना, तो डी माइनस वन को देखते हैं कितना आ गया मेरा, कौन सा चल रहा है, वाई पी पार्टिकुलर चल रहा है ना, वन बाई टू कॉमन है, ठीक है, और वन बाई टू मेरा क्या था डी माइनस वन, D minus one को हम क्या लिख सकते हैं, अच्छा एक बार अभी लिख देते हैं, d minus one e to the power x, उसके बाद था प्लस वन बाई कितना आ गया था इधर वैल्यू बच्चों, कितना आ गया दो तीन दो तीन छः चौक चौबीस माइनस चौबीस यानी कि minus twenty four, minus twenty four और e to the power minus x. एक पोर्शन तो मेरा खत्म, अगला एक पोर्शन है तो इसमें क्या करेंगे, इसमें हम हेल्प लेंगे फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री का, यहाँ पे कितना वन बाई टू, इसको लिख सकते हैं e to the power x integration e to the power x into e to the power minus x d x. कैसे होगा अभी हम जस्ट बता देते हैं, ये होगा e to the power minus x. कैसे हो गया ये वाला, ये इसको हम कैसे लिख दिए, तो कहाँ से कर रहे हैं बच्चों, तो हम एक जानते हैं क्या one by d minus alpha, अगर अल्फा आपका कोई भी कांस्टेंट है और राइट साइड इधर कैपिटल एक्स है तो हम इसको लिख सकते हैं e to the power alpha x integration x into e to the power alpha x, लेकिन अगर यहाँ माइनस है तो यहाँ पे माइनस अल्फा एक्स हो जाएगा और डी एक्स। इसी फॉर्मूला के हेल्प से हम यहाँ पे कर दिए। ये कैसे फॉर्मूला आता है जिसको आप प्रूव कर सकते हैं with the help of linear differential equation of first order. वहां से अब इसको मान लीजिए y, y से लीनियर लगाइए, लीनियर इंटीग्रेटिंग फैक्टर, और फाइनली ये आंसर आपको दिख जाएगा। गौर कीजिए यहाँ पे अल्फा के जगह मेरा कितना है तो मेरा वन है, और x के जगह कैपिटल एक्स के जगह कितना e to the power x है, तो वही लिखे हुआ यहाँ पे वन है तो e to the power x हो गया, capital X e to the power x और e to the power minus alpha x that is minus x. अब क्या हुआ, जैसे ये फॉर्मूला पुट किए मेरा क्वेश्चन बस खत्म हो गया, खल्लास। One by two e to the power x, यहाँ पे कितना हो गया e to the power x into the power minus x e to the power zero that is one, ये हो गया डी एक्स और minus one by twenty four e to the power minus x. अब कितना हो गया यहाँ से वन बाई टू, इसको इक्वल टू भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, one by two one by two यहाँ e to the power x d x का कितना हो गया बच्चों एक्स और minus one by twenty four e to the power minus x. क्या करते हैं वन बाई टू को या तो कॉमन लो वन बाई टू या वन बाई टू मल्टीप्लाई कर दे अच्छा रहेगा। तो one by four e to the power one by four कितना हो गया यहाँ पे x e to the power x और माइनस वन बाई फोर्टी एट है ना e to the power minus x. ये कितना आ गया मेरे पास, ये आ गया पार्टिकुलर सॉल्यूशन। कितना आ गया पार्टिकुलर सॉल्यूशन। सो द, या ऐसा लिख सकते हैं हैंस क्या आ गया। अब क्या करना है, अब तो कुछ नहीं, बस इसको कंप्लीट करना है, जनरल सॉल्यूशन दिखना है। The general the general solution is given by, कैसे देंगे हम इसको, कहता है कि दोनों को जोड़ देंगे, y equal to complementary function plus particular integral, complementary function plus particular integral. तो कितना हो जाएगा बच्चों c1 e to the power x, c2 e to the power 2x and c3 e to the power 3x। क्योंकि मेरा वन टू थ्री क्या था, रूट था, अब वो कर देंगे प्लस पार्टिकुलर इंटीग्रल यहाँ पे कितना है One by four e to the power x e to the power x, तो x e to the power x minus one by forty eight e to the power minus x. यही मेरा क्या हो जाएगा, यही मेरा हो जाएगा कंप्लीट सॉल्यूशन। क्या हो जाएगा ये, complete solution. This is our answer. जहां पे अगर हम बात करें C one C two C three, ये सारा का सारा क्या है, ये सारा का सारा कांस्टेंट है, सारा का सारा क्या है मेरा कांस्टेंट है। Where C one comma C two comma C three are arbitrary constants. खत्म, क्लियर। क्या किए इस क्वेश्चन में, कुछ ज्यादा था, कुछ भी ज्यादा नहीं था, जो क्वेश्चन दिया हुआ था उसी पे हम लोग देखे। उसके बाद क्या किए, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही फिर हम लोग यहाँ से देख लिए कि अच्छा क्वेश्चन है कांस्टेंट कोएफिशिएंट का है, कंप्लीमेंट्री फंक्शन प्लस पार्टिकुलर दोनों मिलकर जनरल देगा, क्योंकि राइट साइड कैपिटल एक्स में कॉस हाइपरबोलिक एक्स है। अगर ये जीरो होता तो जो मेरा कंप्लीमेंट्री फंक्शन है यही मेरा क्या हो जाता है, यही मेरा जनरल सॉल्यूशन हो जाता है। जब अगर राइट साइड होमोजेनियस होता है, यानी कि right side cos hyperbolic x की जगह जीरो होता है। चूंकि यह जीरो नहीं है तो पार्टिकुलर इंटीग्रल भी कुछ आएगा, तो कंप्लीमेंट्री फंक्शन हम यहाँ पे निकाल लिए। फिर हम लोग क्या देखे, पार्टिकुलर इंटीग्रल। तो पार्टिकुलर इंटीग्रल इस तरह से हम लोग सॉल्व कर लिए, जिसमें जो भी फार्मूला का यूज हुआ, जैसे इधर फार्मूला हुआ वन बाई एफ डी करके वो वाला यूज किए, साथ में क्या था एक लीनियर का भी फार्मूला का यूज हुआ तो उसको भी हम लोग देख लिए, है ना। दोनों फार्मूला को देखते हुए आगे हम लोग किए फाइनल कंप्लीट आंसर। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों के साथ भी, ताकि इसी तरह का आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। और वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, क्योंकि हर एक वीडियो में हम पहले भी कई सारे वीडियो में बोल चुके हैं कि छोटा छोटा कॉन्सेप्ट छिपा हुआ रहता है। अगर उनको आप पकड़ लेंगे अच्छे से ना, तो आपका एक वीडियो से या एक क्वेश्चन के बेहतरीन सॉल्यूशन से आप कई सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, है ना। उम्मीद है ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।